दोस्तों आज हम सीखेंगे Excel में Custom Views use करना। मैंने Excel ओपन कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस डेटा के अंदर कुछ Custom Views बना के रखे हैं। उसी के साथ में आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा एक सर्च जैसा आइकन, कस्टम की एक ड्रॉप डाउन लिस्ट यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से। अब जो भी मैंने इसमें Custom Views बनाए हैं वो सब यहाँ पर हैं। यहाँ से मैं कोई भी कस्टम व्यू सेलेक्ट करता हूँ, जैसे दिल्ली सेलेक्ट करूँगा तो दिल्ली का ही डेटा मेरे सामने आ जाएगा। इसके अलावा मैं कोई और यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ दिल्ली जयपुर, तो देख सकते हो ये दिल्ली और जयपुर का डेटा मेरे सामने आया है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, पूमा सेलेक्ट करता हूँ तो ये सिर्फ पूमा का डेटा मेरे सामने आया है। अब इसको मैं कंट्रोल एफ टू करके प्रिंट भी इजीली कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये होता है दोस्तों Custom View. तो स्वागत है आप सभी का हमारी इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और दोस्तों अगर आपको Microsoft Excel एकदम कंप्लीट सीखना है, एकदम शुरू से जीरो लेवल से, तो मैंने Microsoft Excel का वीडियो बना दिया है कंप्लीट। उस वीडियो को आप जाकर के देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एकदम फ्री में। तो यहाँ पर मेरे पास ये डेटा है और इसमें मैंने किसी भी तरह का कस्टम व्यू अप्लाई नहीं करके रखा है। तो मैं पहले तो यहाँ पे फिल्टर अप्लाई कर लेता हूँ। फिल्टर अप्लाई करने के लिए कर्सर को कहीं पर भी रखना है यहाँ पे और सिंपल डेटा में जाकर के फिल्टर पे क्लिक करना है, या फिर हम कंट्रोल शिफ्ट और एल प्रेस कर सकते हैं शॉर्टकट की। फिल्टर यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। अब दोस्तों हम यहाँ पे बनाने वाले हैं कस्टम व्यू। व्यू टैब में आना है हमको और यहाँ पर है कस्टम व्यू। जैसे कि मैं किसी भी एक एरिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इस तरह सेलेक्ट किया। अब मैं चाहता हूँ कि ये एरिया हाईलाइट हो जाए या फिर इसका मैं एक कस्टम व्यू बनाना चाहता हूँ, तो सिंपल कस्टम व्यू पे क्लिक करूँगा और अभी मेरे पास कोई भी कस्टम व्यू यहाँ पे मैंने नहीं बनाया है, तो मैं ऐड पे क्लिक करूँगा यहाँ पे ऐड पे, और यहाँ से मैं कोई भी नेम दे देता हूँ कस्टम व्यू का। जैसे यहाँ पे दे देता हूँ मैं फर्स्ट, यहाँ पे मैंने दे दिया फर्स्ट और यहाँ से दोनों को टिक रखूंगा और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। अब क्या होगा, एक कस्टम व्यू हमारा बन चुका है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा फिर से, तो यहाँ पे देख सकते हो ये आ चुका है। और इसको अब देखने के लिए मुझे शो पे क्लिक करना है। तो जो मैंने एरिया सेलेक्ट किया था वो इस तरह से ये एक कस्टम व्यू बन चुका है, मतलब ये हाईलाइट हो जाता है, इस तरह से ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और जैसे कि मुझे ये क्वांटिटी है ये नहीं चाहिए और यहाँ पे ये मंथ भी नहीं चाहिए, ये अमाउंट भी नहीं चाहिए। ठीक है, ये तीन कॉलम मेरे को नहीं चाहिए, तो मैं इनको प्रिंट करना नहीं चाहता, बाकी सारे कॉलम्स को मैं प्रिंट करना चाहता हूँ। तो इनको हम राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे मैं इसको यहाँ से राइट क्लिक करके डिलीट करूँगा, डिलीट, उसके बाद इन दोनों को डिलीट कर दूंगा यहाँ से डिलीट, और अब इजीली मैं इनको कंट्रोल एफ टू प्रेस करूंगा तो प्रिंट कर सकता हूं। लेकिन मैं इनका एक कस्टम व्यू बनाना चाहता हूं ताकि मुझे जब भी भविष्य में आवश्यकता पड़े इसकी, तो मैं कस्टम व्यू में जाकर के इजीली इस तरह से प्रिंट कर सकता हूं। कंट्रोल जेड कर रहा हूं मैं। तो कस्टम व्यू में क्या होगा, तो यहाँ पे मैं माउस पॉइंटर को लेकर जाऊंगा, राइट क्लिक किया और यहाँ से हाइड करूंगा, इसको डिलीट नहीं करना है, हाइड करना है। हाइड किया, उसके बाद मैं इन दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ से हाइड कर देता हूँ। हाइड, हाइड हो गए। अब मैं इनका एक कस्टम व्यू बना लेता हूँ। ये चार कॉलम है मेरे पास, तो कस्टम व्यू में गया और यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ।
और यहाँ से ऐड पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं कस्टम व्यू दे देता हूँ नेम, कोई भी नेम दे सकते हैं, जैसे कि कस्टमर डेटा। ये मैंने एक नाम दे दिया, आप कोई भी नाम दे सकते हो। दोनों को सेलेक्ट रखना है यहाँ से प्रिंट सेटिंग और फिल्टर सेटिंग। ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये एक कस्टम व्यू बन चुका है। मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ तो मेरा पहले वाला डेटा आ गया। अब हमने जो कस्टम व्यू बनाया था ना वो बन गया। उसके बाद मैं एक कस्टम व्यू और बना लेता हूँ, जैसे इसको बना लेता हूँ। तो जैसे कि मेरे को यहाँ पे ब्रांड और सिटी और कस्टमर ये तीन चाहिए मेरे को, बाकी ये जो कॉलम्स हैं ये नहीं चाहिए। तो मैं राइट क्लिक करूँगा और इनको यहाँ से हाइड करना है। हाइड हो गए और मैं ये मंथ वाला कॉलम भी हाइड कर लेता हूँ। उसके बाद इसका मैं एक कस्टम व्यू बना देता हूँ। क्लिक किया और यहाँ से ऐड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं कोई भी नाम दे देता हूँ, कस्टमर नेम। ये मैंने एक कस्टम व्यू बना लिया है, ओके कर दूंगा तो इसका एक कस्टम व्यू बन चुका है। उसके बाद मैं इस पूरे डेटा का एक कस्टम व्यू बनाना चाहता हूँ तो ईजिली यहाँ से बना सकता हूँ। ऐड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से ऑल डेटा नाम दे देता हूँ मैं इस तरह से और ओके कर दूंगा। तीन कस्टम व्यू यहाँ पे बना लिए हैं। तो अब मैं कस्टम व्यू पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे तीन नेम आ रहे हैं। अब जो आपको शो करना है, जिसको आपको प्रिंट करना है, उसको सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं कस्टमर डेटा इसको सेलेक्ट करूंगा और शो पे क्लिक करूंगा तो ये यहाँ पे शो हो जाएगा इस तरह। यहाँ पर ये शो हो चुका है। अब मैं कंट्रोल एफ टू करूंगा और इसको ईजिली प्रिंट यहाँ से कर सकता हूँ। उसके बाद अगर मेरे को दूसरा कोई कस्टम व्यू देखना है, जैसे इस इनमें से कोई भी, तो मैं कस्टमर नेम को सेलेक्ट करूंगा जैसे और यहाँ पे शो करूंगा तो ये यहाँ पे शो हो गया। जो पहले वाला था वो हाइड हो गया। अगर आपको पूरा देखना है तो मैंने ऑल का ऑलरेडी बना रखा है ऑल डेटा के नाम से, तो शो पे क्लिक करूंगा तो ये हमारा पूरा डेटा है वो इस तरह से दिखाई दे जाएगा। ये होता है दोस्तों कस्टम व्यू। अब मैं थोड़ा सा आपको और एडवांस में लेके चलता हूं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। उससे पहले मैं इन सबको डिलीट कर देता हूं। यहाँ से डिलीट, यस, डिलीट, यस और डिलीट। यहाँ पे मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पर जो फिल्टर मैंने लगा के रखा है ये फिल्टर मैंने लगा लिया है, आपको भी लगा लेना है ये। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर केवल एडिडास और नाइक दो ब्रांड है वही आनी चाहिए, बाकी की इसमें शो ना हो। तो मैंने इस तरह से इनको फिल्टर किया, मतलब यहाँ से अनसेलेक्ट और यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर दोनों को सेलेक्ट किया, ओके किया। तो अब एडिडास और नाइक दोनों ही ब्रांड यहाँ पे शो होंगे। क्लिक किया, ये देख पा रहे होंगे आप। तो मैंने इस तरह से डेटा को फिल्टर कर लिया। अगर आपको यहाँ से और फिल्टर करना है तो ईजिली आप इनमें से भी फिल्टर कर सकते हो। तो मैं सिर्फ यही रखूंगा, नाइक और एडिडास। अब मैं इसका एक कस्टम व्यू बना देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करूंगा, ऐड, और यहाँ पे कस्टम व्यू क्या नाम दूंगा इसका, मैं नाइक एडिडास के नाम से दे देता हूँ। ये मैंने नाम दे दिया है और यहाँ से दोनों को सेलेक्ट रखूंगा। तो यहाँ से हमको दोनों को टिक रखना है। यदि हम यहाँ से फिल्टर सेटिंग को अनचेक कर देते हैं तो ये काम नहीं करेगा, इसलिए दोनों को चेक रखना है और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा एक कस्टम व्यू बन चुका है। ठीक है, यहाँ से मैं इसको ऑल सेलेक्ट करता हूँ और अब की बार मैं ले लेता हूँ यहाँ से पूमा। ठीक है, पूमा लिया, ओके किया तो ये पूमा का डेटा आ गया। इसको भी मैं एक कस्टम व्यू बना लेता हूँ पूमा के नाम से। ऐड पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे पूमा नाम दे देता हूँ मैं, पूमा।
पूमा दिया और यहाँ पे ओके। ठीक है, इसका भी कस्टम व्यू बन गया। इसके बाद इसको मैं ऑल सेलेक्ट किया हूँ और ओके पे क्लिक करूँगा और यहाँ, अब यहाँ पे मैं आऊँगा और एक यहाँ पे कस्टम, एक दो और कस्टम व्यू यहाँ पे मैं बना लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं चाहता हूँ जयपुर का कस्टम व्यू बनाना, मतलब मेरे को चाहिए कि जयपुर का जो डेटा है वो यहाँ पे दिखाई देना चाहिए, तो जयपुर को सिलेक्ट करूँगा केवल, बाकी को अनसेलेक्ट और ओके करूँगा तो सिर्फ जयपुर का डेटा यहाँ पे आएगा। और ये फिल्टर हो चुका है और यहाँ पे सिर्फ जयपुर का डेटा दिखाई दे रहा है। इसका मैं कस्टम व्यू बना लेता हूँ, ऐड और जयपुर के नाम से, जयपुर के नाम से बनाया, ओके पे क्लिक किया, जो कस्टम व्यू है वो बन चुका है। उसके बाद अगर आपको कोई और बनाना है तो ईजिली आप बना सकते हो, जैसे अहमदाबाद और अहमदाबाद का बना लिया, फिर भोपाल का, दोनों को एक, दोनों को मैं एक साथ बना लेता हूँ। ओके पे क्लिक करूँगा, ओके पे क्लिक किया तो यहाँ पर दोनों सिटी हैं वो फिल्टर होके आ चुकी हैं। अब इनका मैं एक कस्टम व्यू बना लेता हूँ, क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं अहमदाबाद भोपाल के नाम से एक कस्टम व्यू बना लेता हूँ और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने इस तरह से यहाँ पे जो कस्टम व्यू बनाए हैं वो आप देख सकते हो, चार कस्टम व्यू मैंने बना लिए हैं। अब मैं इसको ऐसे क्लोज करता हूँ और अब दोस्तों यहाँ पे मैं जाऊँगा और जो आप, जो मेरे को शो करना है बस उस पर इस तरह सेलेक्ट करना है और शो पे क्लिक करना है, तो वो कस्टम व्यू इस तरह से दिखाई देगा। अब इसको मैं प्रिंट कर सकता हूँ, कॉपी करके कहीं पे ले जा सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ ईजिली, आप देख सकते हो। ये है दोस्तों कस्टम व्यू। इस तरह से कस्टम व्यू काम आता है, यानी कि आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये सब कस्टम व्यू वगैरह बना सकते हो। ठीक है, मैं आपको बस जस्ट बता रहा हूँ कि किस तरह से ये काम करता है कस्टम व्यू। ठीक है, अब यहाँ पे जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाना, वो कैसे बनाते हैं, चलिए मैं उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये एरो दिखाई दे रहा होगा आपको, एरो पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस एरो पे हम क्लिक करेंगे तो नीचे आना है, यहाँ पे मोर कमांड्स पे जाना है, या फिर हमको रिबन बार में राइट क्लिक करना है, यहाँ से, यहाँ से customise quick access tool bar पे क्लिक कर देना है, तो हम डायरेक्ट वहीं पे चले जाएंगे। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा मोर कमांड्स पे और यहाँ पर ये विंडो हमारे सामने आ चुकी है Excel ऑप्शन की। उसके बाद यहाँ पर पॉपुलर कमांड्स पे जाएंगे यहाँ से और यहाँ से ऑल कमांड्स सेलेक्ट कर लेंगे। हमारे Excel के जितने भी कमांड्स हैं वो यहाँ पे हमें दिखाई दे जाएंगी। यहाँ पर देख सकते हो ये बहुत बड़ी लिस्ट है, तो इस लिस्ट में से हमको कस्टम व्यू एक ऑप्शन दिया गया है, कस्टम व्यू, उसको सेलेक्ट करना है। तो हम जाएंगे सी यू वाली सीरीज में, तो आप देख सकते हो यहाँ पर C L C O C R C U ये आ गया। देखिए कस्टम सॉर्ट, कस्टम मार्जिन और कस्टम व्यू देख सकते हो ये रहा। इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर ये एरो जैसा आपको आइकन दिखाई देगा, इसको सेलेक्ट करना है, किसी दूसरे को सेलेक्ट नहीं करना है। तो मैंने ये सेलेक्ट किया और सिंपल ऐड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ये आ जाएगा। अब पहले हमारे जो क्विक एक्सेस टूल बार में जो ऑप्शन दिखाई दे रहे थे वो यहाँ पर आप उनको देख सकते हो, ये रहे और यहाँ पर ये रहे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक ऐड और कर दूंगा तो यहाँ पे वो दिखाई दे जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ऐड, ऐड पे क्लिक किया, यहाँ पे ये आ चुका है। अब इसको आप चाहते हो इधर ले जाना, ऊपर ले जाना, तो आप यहाँ से इस तरह से ऊपर भी रख सकते हो, नीचे भी रख सकते हो। तो मैं यहीं पर रखूँगा और यहाँ से ओके पे क्लिक कर देता हूँ।
ओके पे क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे जो कस्टम व्यू है, कस्टम व्यू का ऑप्शन है यहाँ पे आ चुका है। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये जो क्विक एक्सेस टूल बार है ना, ये यहाँ पे आना चाहिए रिबन बार के नीचे। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, आ, मैं जाऊँगा यहाँ पर राइट क्लिक करूँगा और customise quick access tool bar में क्लिक करूँगा और यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है show quick access tool bar below the ribbon, यानी रिबन के नीचे शो होना चाहिए क्विक एक्सेस टूल बार। तो मैंने सेलेक्ट किया, इस तरह से इसको चेक कर लिया। चेक करने के बाद मैं ओके पे क्लिक करूंगा तो ये वहां से हट करके नीचे यहाँ पे दिखाई देगा। अब इसको हम यहाँ से इजीली यूज कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पर ये नाइक एडिडास का डेटा यहाँ पे फिल्टर करना, तो इजीली इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरे सामने नाइक और एडिडास का जो डेटा है वो आ चुका है। और अब मैं इसको प्रिंट कर सकता हूँ, अपने बॉस को दे सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ ईजिली। तो यहाँ पर हमने इस तरह से ये जो भी कस्टम व्यू है वो हमारे यहाँ पर इसमें दिखाई दे जाएंगे। जो भी कस्टम व्यू यहाँ से लेना है बस उसको सेलेक्ट करना है, ईजिली उसको हम ये कस्टम व्यू है उसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, सेलेक्ट किया, जो भी आपको प्रिंट करना है, कुछ करना है, भेजना है, सेंड करना है, कुछ भी करना है, कॉपी पेस्ट करना है कहीं दूसरी जगह, तो इस तरह सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल एफ टू, ये प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे आ चुका है। इस तरह से कर सकते हैं काम। ठीक है, अब ये मेरे पास डेटा बहुत छोटा है, आपके पास हो सकता है बहुत बड़ा डेटा हो। तो ये होता है दोस्तों कस्टम व्यू यूज करना, किस तरह से हम कस्टम व्यू यूज करते हैं। I hope आपको ये समझ में आया होगा Microsoft Excel में Custom Views क्या होता है। अब अगर दोस्तों आपको ये क्विक एक्सेस टूल बार यहाँ से वापस वहीं ले जाना है तो उसके लिए पहले जो हमने किया था वही करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, एरो आ जाएगा और यहाँ पे मोर कमांड्स पे जाना है, यहाँ से इसको अनचेक करना है। और अगर आप चाहते हो कि ये कस्टम व्यू का ऑप्शन यहाँ पे हमने दिया है तो इसको हम चाहते हैं डिलीट करना, तो ईजिली यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे और रिमूव पे क्लिक कर देंगे, यहाँ से रिमूव हो जाएगा और यहाँ पर हम ओके कर देंगे। तो देख सकते हो यहाँ से हटके वहाँ चला गया और जो कस्टम व्यू था वो भी चला गया।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपको ऐसे ही Excel, Word, PowerPoint, Photoshop and video editing से रिलेटेड वीडियोज इस चैनल पर मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।